नमस्कार, मेरा नाम है सुमित सिंह मेहता, हाजिर आपके सामने वेक्टर से रिलेटेड एक और नया लेक्चर लेके। आज का हमारा है लेक्चर नंबर 29 का Part-2। और आज के इस लेक्चर में क्या करने वाले हैं, जो पिछला लेक्चर में हमने fundamental theorem of curl या फिर curl theorem या फिर Stokes theorem डिस्कस की थी, उसी को आज हम क्या करेंगे, वेरीफाई करेंगे। इसलिए आज का जो टॉपिक का नाम है वो क्या लिखा है मैंने, Verification of Stokes theorem लिखा है। ठीक है, तो एक क्वेश्चन लेते हैं ग्रिफिथ से और उस क्वेश्चन की हेल्प से क्या करेंगे हम, Stokes theorem को डिफाइन करेंगे या फिर वेरीफाई कर, डिफाइन नहीं बोलेंगे, क्या बोलेंगे, वेरीफाई करेंगे बोलेंगे। ठीक है, तो और यहाँ पर मैंने वो Stokes theorem क्या कर दी है, सॉरी वो क्वेश्चन लिख दिया है। और अब इस क्वेश्चन की हेल्प से क्या करेंगे हम, एक Stokes theorem को मतलब डिफाइन नहीं, वेरीफाई करेंगे। ठीक है, और ये कहाँ से ले रखी है मैंने, ग्रिफिथ से ले रखी है। तो जो वेरिफिकेशन वाला क्वेश्चन होता है, ये जो तीनों हमारे पास fundamental theorem है वहाँ से कहीं से भी आ सकता है। ठीक है, आपको एग्जाम में आपसे ये पूछ सकता है कि verify gradient of theorem, sorry theorem of gradient, आपसे ये बोल सकता है कि verify fundamental theorem of divergence, और आपसे ये भी बोल सकता है कि verify fundamental theorem of curl. ठीक है, एक्चुअल में उसका एम क्या रहता है कि आपको एक्चुअल में क्या जो तीनों थ्योरम है वो याद है या नहीं है, या फिर उनका जो एक्सप्रेशन है वो याद है या नहीं है। ठीक है, तो आज का हमारा एम क्या है कि जो curl theorem है या फिर fundamental theorem of curl है उसे क्या करना, वेरीफाई करना। तो इसका मतलब क्या है, हमें curl theorem क्या होनी चाहिए, पता होनी चाहिए। ठीक है, अगर किसी को पता है तो बताओ क्या होती है, जल्दी बताओ। ठीक है, तो curl theorem क्या होती है मैं यहाँ पे लिखने जा रहा हूँ, तो इसका सॉल्यूशन करेंगे। तो पहले एक बार क्वेश्चन पढ़ लें या फिर पहले curl theorem लिख लें या पहले क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। ठीक है, क्वेश्चन बोल रहा है सपोज we, we क्या है मेरे पास, कोई एक वेक्टर फील्ड है जो इस तरीके से डिफाइन है, टू एक्स जेड प्लस का three y square y cap and four y z square z cap. इस तरीके से मेरे पास एक वेक्टर फील्ड we दे रखा है। आप एफ भी लिख सकते हो, इसको वी भी लिख सकते हो। ठीक, एंड फिर नीचे बोल रखा है check Stokes theorem for square as shown in the following figure. इस फॉलोइंग फिगर में एक स्क्वायर दे रखा है जो आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है, उसमें उसने पाथ प्री डिफाइन कर रखा है कि आपको कहाँ घूमना है, यानी किस मतलब कैसे घूमना है, एंटी क्लॉकवाइज या क्लॉकवाइज। आपने हमको पता है ना, हम पाथ के अकॉर्डिंग जो यूनिट वेक्टर होगी सरफेस के नॉर्मल, वो क्या हो जाता है, चेंज हो जाता है। तो अभी कैसे है ये, ऐसे एंटी क्लॉकवाइज है तो नॉर्मल कैसे हो जाएगा, इधर की ओर हो जाएगा। ठीक, क्या लगाओगे, राइट हैंड रूल लगाओगे तो ऐसे हो जाएगा। ठीक है, तो ये ऐसे आ जाएगा। क्लियर होगी बात। तो this is my direction of n cap. Clear ना। अब देखो, अब इसके लिए क्या करना है हमको, इस क्वेश्चन के लिए वेरीफाई Stokes theorem बोल सकते हैं, फिर चेक Stokes theorem बोल सकते हैं। सबसे पहले Stokes theorem क्या होती है वो हमें पता होना चाहिए, तो वो लिखें। तो since we know Stokes theorem is written as, since जो Stokes theorem होती है, Stokes theorem, Stokes theorem वो क्या होती है हमारे पास, कुछ ऐसी होती है कि surface integral, surface integral of curl of F, ठीक है, surface integral of curl of F है तो कर्ल ऑफ we भी लिख सकता हूँ मैं, ठीक है, ताकि हमारे क्वेश्चन से मैच कर जाए। तो curl of V surface integral कैसे दिखाते हैं, तो ये एन कैप आ जाएगा और इंटू कितना आ जाएगा, डी एस आ जाएगा, और किससे, किसके थ्रू, इस सरफेस एस के थ्रू। ठीक है, and this will be equal to close integration of Line integration of V dot D L, ठीक है, line integration of vector V, ऐसा कुछ आ जाएगा। तो अलोंग कर्व सी, ठीक है, अलोंग कर्व सी। तो यहाँ पर सरफेस क्या है, ये क्या है, सरफेस है, तो ये सरफेस है, और ये चीज़ क्या है, जिसने सरफेस, जो ये सरफेस की बाउंड्री है वही क्या होती है, हमारी कर्व होती है, ठीक है। इतनी बात क्लियर है। इस चीज़ को क्या करना है, हमको वेरीफाई करना है। तो सबसे हमने या तो लेफ्ट हैंड साइड को पहले कर दो, या फिर सॉरी हाँ पहले लेफ्ट हैंड साइड को पहले कर लो, या फिर राइट हैंड साइड को पहले कर लो, या फिर पहले इसे कर लो फिर इसको बाद में इसको कर दो, आपकी चॉइस है। सबसे पहले किसको करो, कौन सा अच्छा लग रहा है आपको, खूबसूरत कौन सा दिख रहा है, मतलब ऐसा करने में कठिन जैसा कौन लग रहा है, थोड़ा पहले थोड़ी देर के लिए ये वाला कठिन लग रहा है ना, ठीक है, एक्चुअल में कठिन नहीं है, लग रहा है कठिन कि हमको कर्ल निकालना है यहाँ पर, तो पहले ये वाला कर लें, ठीक है, तो पहले इसको कर लेते हैं। तो सबसे पहले किसके लिए देखते हैं हम, इसको क्या बोलते हैं, लेफ्ट हैंड साइड को बोलते हैं, ठीक है। तो for left hand side, left hand side का मतलब क्या हुआ, दिस थिंग, हमको पहले ये कैलकुलेट कर लेते हैं, फिर ये करेंगे, दोनों में क्या आना चाहिए, आंसर बराबर आना चाहिए। तो अलोंग मतलब over C sorry over S, तो this is curl of V and dot N cap into कितना आ जाएगा, डी एस आ जाएगा। उसके लिए ये चीज़ निकालनी है हमको, यानी कर्ल ऑफ वी निकालनी है पहले तो। तो कर्ल ऑफ वी कैसे निकालोगे, ठीक है, कोई बहुत बड़ी चीज़ तो नहीं है कर्ल ऑफ वी निकालना, मैं यहाँ पर निकाल दूँ कर्ल ऑफ वी, तो देखो, तो अगर मेरे पास v इक्वल टू कितना गिवन है, देखो सही सही लिखना है, तो देखो क्या लिखा है मेरे पास, two x z and plus का ये कितना है मेरे पास, थ्री वाई स्क्वायर और इंटू कितना आ गया मेरे पास, ये वाई कैप आ गया। फिर यहाँ पर प्लस का कितना आ गया, तो this thing this will be the four y z square into कितना आ गया ये, and this one will be z cap. ये चीज़ मेरे पास क्या है, वेक्टर we है, इसका कर्ल निकालना है। कैसे निकालोगे, एक तो क्या तरीका है, लंबा चौड़ा कर दो, ठीक है, यानी इस ऑपरेटर को लिखो, डेल ऑपरेटर को लिखो, फिर एक एक करे कर्ल करो। हमने एक इजी मेथड पढ़ी हुई है, वो इजी मेथड क्या है, by the help of determinant, यानी एक डिटर्मिनेंट डालेंगे हम। तो अगर मैं यहाँ से क्या निकालूँ, कर्ल ऑफ वी निकालूँ, तो curl of V is equal to क्या होती है, हमने पढ़ा हुआ है, ठीक है, this is i cap j cap, या फिर एक्स वाई जेड के कम टर्म में लिखा है, तो यहाँ क्या आ जाएगा, x cap y cap and this is z cap, और ये कितना आ जाएगा मेरे पास, partial over partial x partial over partial y and this will partial over partial z. और अब इसके नीचे एक्स का कंपोनेंट तो एस तो है ही नहीं यहाँ पर, तो जीरो आ जाएगा। फिर वाई का चीज़ यानी ये चीज़ आ जाएगा मेरे पास, तो this is two x z and plus कितना हो जाएगा ये थ्री वाई स्क्वायर, फिर जेड की चीज़ें आ जाएंगी, तो this is four y into कितना आ जाएगा जेड स्क्वायर, ठीक है। ये मेथड आपको पता थी, हाँ जी पता थी, क्योंकि हमने पढ़ी हुई है, ठीक है, तभी हमको पता थी। तो अब क्या करो, इसको सिंपल सा आ, कर दो ऐसे ऐसे जो भी करना होता है यहाँ पर। तो ये क्या आ जाएगा मेरे पहले रो के करस्पॉन्डिंग, तो ये एक्स कैप आ जाएगा, ठीक है, तो ऐसे ऐसे, तो ये इसके और ये इससे, तो ये वाई के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट होगा, तो ये कितना बच जाएगा मेरे पास यहाँ पर फोर जेड स्क्वायर बच जाएगा, और ये जेड के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट होगा तो यहाँ से मेरे पास कितना बच जाएगा, प्लस का तो सॉरी क्या आएगा, पहले ये हुआ फिर माइनस आएगा बीच में, और ये प्लस प्लस का कितना आ गया, इसका तो जीरो हो जाएगा, तो बचेगा कितना, टू एक्स बच जाएगा यहाँ पर, सिर्फ कितना बच जाएगा टू एक्स। फिर कितना आ जाएगा देखो माइनस का वाई कैप आया, तो माइनस का वाई कैप ऐसे ऐसे, ठीक है, तो ये दो बचेंगे, तो इसका इधर करोगे तो ये कितना आ जाएगा, देखो यहाँ एक्स है नहीं तो जीरो आ जाएगा, तो और इसका इधर करो तो जीरो है तो माइनस जीरो हो जाएगा, ठीक है, तो सिर्फ इतना बचा। फिर जेड वाले में देखो तो ये जेड वाला है, तो यहाँ पर कितना आ जाएगा मेरे पास प्लस का जेड कैप और इंटू कितना आ गया, मतलब अंदर कितना हो जाएगा, देखो ये चीज़ है तो इसका इसके साथ एक्स रिस्पेक्ट में, तो यहाँ से सिर्फ कितना बचेगा मेरे पास टू जेड बचेगा, ठीक है, क्योंकि इसका जीरो हो जाएगा और ये इसका एक्स का वन हो जाएगा, तो यहाँ से क्या बचा मेरे पास टू जेड बचा, ठीक, फिर माइनस जीरो हो जाएगा, कितना आ जाएगा माइनस का जीरो। तो फाइनली मेरे पास यहाँ से जो कर्ल ऑफ we निकल के आया, यानी डेल क्रॉस वी जो निकल के आया वो कितना निकल के आया, तो this is equal to x cap x cap into this is four z square minus का टू एक्स एंड प्लस का जेड कैप इंटू कितना आ जाएगा ये टू जेड आ जाएगा। तो this is my curl of V. तो ये चीज़ क्या है हमारा कर्ल ऑफ वी है। तो क्या करो आप इस कर्ल ऑफ वी को उठाकर इधर रख दो। उससे पहले मुझे क्या चाहिए, इस यूनिट वेक्टर एन कैप की डायरेक्शन चाहिए। तो बताओ कहाँ की ओर होगा, लगा दो यहाँ पर क्या राइट हैंड रूल लगा दो। तो राइट हैंड रूल में ये किसके डायरेक्शन में होता है, जिस डायरेक्शन में मूव कर रहे होते हैं कर्व में, ऐसे मूव कर रहे हैं, ठीक है। ये किस डायरेक्शन में होता है, यानी this is tangent to surface, tangent to surface हो गया, तो this will automatically in the direction of n cap. तो ये किसकी डायरेक्शन होगी मेरे पास, एन कैप की डायरेक्शन होगी, ठीक है। तो एन कैप किस डायरेक्शन में, तो ये डायरेक्शन कौन सी है हमारे पास, यानी एक्स कैप वाली डायरेक्शन है, तो n cap in the direction of x cap, ठीक है। तो यहाँ पर लिख देंगे। और एक चीज़ और, डी एस क्या होगा बताओ यहाँ पर, डी एस क्या होगा, तब तक सोचो डी एस मैं यहाँ पर लिखता हूँ, ठीक है। डी एस जो सोचेगा वो जीनियस बच्चा, ठीक है। डी एस की वैल्यू बताओ फटाफट, जो डी एस होगा वो क्या होगा, जिसने पिछला लेक्चर देखे देख रखे हैं वो ऐसे बता देगा भैया डी एस क्या होता है। जिसने कर्ल वाले या फिर सरफेस इंटीग्रल देख रखा है उसको मतलब कोई जरूरत ही नहीं है डी एस क्या है पूछने की, वो फटाफट बता देगा। जल्दी बताओ भैया डी एस क्या होता है। फोर जेड स्क्वायर माइनस का टू एक्स, आई होप वहाँ से सही उतार रहा हूँ, और प्लस का this is z cap into कितना आ जाएगा, ट्वाइस ऑफ जेड आ जाएगा, और इंटू एन कैप की जो कितना आ जाएगा मेरा एक्स कैप आ जाएगा, और ये पूरे में होगा, ठीक है। तो यहाँ से बड़ा वाला ब्रैकेट लगा दो इस तरीके से, यहाँ पर यूँ करके बड़ा वाला ब्रैकेट लगा दो, तो this is only in x cap direction. Now D S, D S यानी इस पर एक थोड़ा सा एरिया एलिमेंट, तो ये किस प्लेन पर है, ये वाई जेड प्लेन पर है और ये एक फंडामेंटल प्लेन है। तो यहाँ पर जो डी एस हो जाएगा वो सिंपल क्या हो जाएगा मेरे पास, D Y into D Z हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर कोई समस्या है, डी एस इक्वल टू क्या हो जाएगा, simple D Y into D Z हो जाएगा, तो उठा के यहाँ रख दो, तो कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। यहाँ पर डी वाई इंटू कितना आ जाएगा, ये डी जेड होने आ जाएगा, आ जाएगा समझ में। अब देखो अब क्या करना है, सबसे पहले तो लिमिट रखनी पड़ेगी। देखो limit, this is fundamental plane, और जब भी फंडामेंटल प्लेन की बात करते हैं तो लिमिट जैसी है सीधे डायरेक्ट लिमिट रख देते हैं। तो एक्स वाई कहाँ से कहाँ तक है, जीरो से वन, जेड कहाँ से कहाँ तक है, जीरो से वन, तो दोनों की लिमिट कहाँ से कहाँ हो जाएगी, जीरो से वन, जीरो से वन। तो लिमिट क्या हो जाएगी यहाँ, जीरो से वन, और ये क्या आ जाएगी जीरो से वन। अगर आप ध्यान से देखो तो ये वाला तो उड़ ही जाएगा, क्यों? क्योंकि ये क्या है, एक्स कैप है, तो सिर्फ किसके साथ मल्टीप्लाई होगा, इसके साथ, इसके साथ क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो ये क्या बचा मेरे पास यहाँ पर फाइनली, जो मेरे पास सरफेस इंटीग्रल है, तो this is equal to, this is double integration zero to one, left hand side चल रहा है, ठीक है, तो zero to one, zero to one, और इसके साथ करोगे तो ये क्या बच जाएगा मेरे पास, four z square minus two x, क्या बच जाएगा, four z square minus two x. अब एक्स का क्या करें, कौन बताएगा जल्दी बताओ। तो this is four z square minus two x और into d y d z बचा, कितना बच गया, डी वाई डी जेड, सही लिख दिया क्योंकि एक्स है ना इधर, वो सिर्फ इसके साथ मल्टीप्लाई होगा, डॉट प्रोडक्ट हो रहा है, इसके साथ जीरो हो जाएगा, x cap dot z cap, कितना आ जाएगा आंसर, जीरो आ जाएगा। इसलिए सिर्फ कौन सा वाला बचा मेरे पास, ये बचा। अब इसमें भी देखो, अब एक्स कैप यहाँ पर एक्स कैप के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेशन है ही नहीं, तो एक्स कैप जो की जगह कितना आएगा, अगर ध्यान से देखो तो जो हमारा प्लेन है वो कहाँ पर है, एक्स इक्वल टू जीरो पर है, तो यहाँ पर इस प्लेन के लिए जो एक्स इक्वल टू है वो कितना है मेरा, जीरो है, दिख रहा है ना, ओरिजिन पर रखा है, ठीक। तो यहाँ पर x इक्वल टू कितना है, जीरो है, तो x equal to zero put करोगे, सिंस जो x इक्वल टू है वो कितना है, जीरो है, तो ये टर्म क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो मेरे पास बचेगा क्या फाइनली यहाँ पर देखो, तो finally we have double integration zero to one, zero to one, तो फोर जेड स्क्वायर बचा केवल मेरे पास, तो four z square into d y into कितना बच गया, डी जेड बच गया, ठीक है, d y into d z. तो वो फोर कॉमन है बाहर, फोर कॉमन आ जाएगा, मतलब सॉरी कॉमन नहीं, क्या बोलते हैं इसको, कांस्टेंट बाहर आ जाएगा। तो this is zero to one और यहाँ क्या हो जाएगा, d y and this is zero to one, this is z square into कितना आ जाएगा, डी जेड आ जाएगा। ऐसा कर सकते हैं हम, सरफेस इंटीग्रल में पढ़ाया हुआ हमने, ओके। तो this will be equal to four, ये कितना आ जाएगा मेरे पास y and this is zero to one, इसका इंटीग्रेशन वाई हो जाएगा, और इसका कितना हो जाएगा, जेड की पावर थ्री डिवाइडेड बाई थ्री, तो this will be equal to z की पावर थ्री डिवाइड में three and limit zero to one. तो ये कितना आ गया मेरे पास, फोर इंटू, तो this is one and this is this is one upon three and this will be equal to कितना आ गया, ये फोर बाई थ्री आ गया। तो यहाँ से मेरे पास जो surface integral of curl of V निकल के आया वो कितना निकल के आया, फोर बाई वी निकल के आया। यहाँ बोल सकते हैं जो लेफ्ट हैंड साइड है ऑफ Stokes theorem वो कितने निकल के आया, फोर बाई थ्री निकल के आया। फोर बाई वी बोला मैंने थोड़ी देर पहले, नहीं, क्या निकल के आया, फोर बाई थ्री निकल के आया। तो इसको मैं कहीं लिख दूँ सुमड़ी में, ठीक है, ताकि मुझे पता चले, मतलब ये याद पता रहे कि जो मेरा लेफ्ट हैंड साइड क्या है वो क्या निकल के आया है, ठीक है। अब हमें राइट हैंड साइड क्या करना है, प्रूफ करना है, या फिर राइट हैंड साइड कैलकुलेट करना है और इसके बराबर निकालना है। तो यहाँ लिख दूँ मैं, जो मेरा लेफ्ट हैंड साइड निकल के आया एल एच एस, आपको नहीं भी दिख रहा होगा चलेगा, आपने कॉपी में लिखा है ना, कॉपी में लिख लो, तो फोर बाई थ्री निकल के आ रखा है, ठीक। अब बात करते हैं किसकी, राइट हैंड साइड की। राइट हैंड साइड मतलब अब लाइन इंटीग्रेशन कैलकुलेट करते हैं किसके, किस कर्व के अलोंग, इस कर्व के अलोंग, ठीक, करो। ओके, उसके लिए मुझे कुछ मिटाना पड़ेगा इधर, तो ये मिटा दो सारे की सारी चीज़ें यहाँ पर जो लिखी हुई हैं, तो इसे मिटा देता हूँ, ओके। तो ये नोट करो, ठीक है। स्क्रीनशॉट लेने का टाइम दिया जाएगा, चलो स्क्रीनशॉट ले लो फटाफट। मैं दिख रहा हूँ क्या? ठीक है, थोड़ा बहुत मेरे को भी आना चाहिए स्क्रीनशॉट में, ऐसा कुछ नहीं है। ले लो फटाफट स्क्रीनशॉट ले लो। आप लोग भी नीचे कमेंट भी करते हो सर या भैया स्क्रीनशॉट लेने का टाइम तो दे दो, तो ले लो, ये है टाइम, करो स्क्रीनशॉट। चलो अब तो मिटा दिया मैंने, अब क्या टाइम, वैसे दे दिया था मैंने ना, दे दिया था। चलो <clears throat> ओके <coughs> सॉरी सॉरी, अब देखो, अब को किस, किस साइड की बात करते हैं, left sorry right hand side की बात करते हैं। Now right hand side, now right hand side R H S, जो राइट हैंड साइड है एक्चुअल में है क्या वो, वो है मेरे पास क्या, close integration along C, this is V dot D L है, ठीक है। और यहाँ पर जो डी एल है वो क्या है, डिस्प्लेसमेंट वेक्टर है, इनफाइनाइटेसिमल डिस्प्लेसमेंट वेक्टर है। इसको हम ऐसे लिखते हैं D X X cap plus D Y Y cap plus D Z Z cap, ऐसे कुछ लिखते हैं, ठीक है। और वी क्या दे रखा है मेरे को, कुछ ऐसा कुछ दे रखा है, ठीक। अब देखो एक काम करते हैं, ये जो कर्व है ये क्लोज कर्व है, ठीक है, और इस क्लोज कर्व को मैं चार पार्ट में डिवाइड कर सकता हूँ। ध्यान से देखो, इस क्लोज कर्व को क्या कर सकता हूँ मैं, चार पार्ट में डिवाइड कर सकता हूँ। देखो एक पार्ट तो क्या हो जाएगा मेरे पास, एक पार्ट मेरे पास ये हो जाएगा, तो this let us say this is part one, एक पार्ट हो जाएगा let us say this is part two, एक पार्ट हो जाएगा let us say this is part three, और ये क्या, ये क्या हो सकता है क्या, let us say this is part four, ठीक है। ओके, जब हमने लाइन इंटीग्रेशन किया था वहाँ पर इस टाइप का क्वेश्चन किया था हमने, हाँ जी किया था। ओके, तो नहीं भी किया था तो आज क्या हो जाएगा प्रैक्टिस, वैसे मैं, मेरे को याद आ रहा है किया था हमने। ओके, तो इस टाइप से क्या कर दिया, इस क्लोज कर्व को हमने चार पार्ट में क्या कर दिया, डिवाइड कर दिया, ठीक। अगर, अगर इसका कर्ल कितना होता, जीरो होता, अगर इसका कर्ल यानी डेल क्रॉस वी जीरो होता, तो मुझे पहले ये बताओ, एक क्वेश्चन पूछ रहा हूँ यहाँ पर मैं बीच में खाली ऐसे चौंकाने के लिए, अगर इसका कर्ल जीरो होता, इस वी का कर्ल जीरो होता, तो इस वी का इस कर्व क्लोज कर्व के अलोंग लाइन इंटीग्रेशन की वैल्यू कितनी होती, बताओ फटाफट, कितनी होती, बताओ भैया कितनी होती, जीरो होती। हमने पढ़ा है ना, फॉर ए, अगर कर्ल जीरो है, कर्ल जीरो है, इसका कहने का मतलब क्या हुआ, दिस इज कंजर्वेटिव फील्ड, यहाँ बोल सकते हैं irrotational field. And for irrotational field जो कर्ल होता है किसी वेक्टर, सॉरी जो लाइन इंटीग्रेशन होता है किसी वेक्टर फील्ड का along a close curve C, वो कितना होता है, जीरो होता है। ये पढ़ा है हमने जब हम क्या पढ़ रहे थे, कर्ल पढ़ रहे थे या फिर लाइन इंटीग्रेशन पढ़ रहे थे, वहाँ पर हमने ये बातें क्या कर रखी है, डिस्कस कर रखी है। वो हम यहाँ से भी देख सकते हैं। अगर ये जीरो हो जाएगा, कर्ल ऑफ वी जीरो या पूरा पार्ट जीरो, तो ये कितना आ जाएगा आंसर, जीरो आ जाएगा। क्लियर है बात, ठीक है। तो यहाँ से भी देख सकते हैं। ओके, क्वेश्चन आते, क्वेश्चन में आते दोबारा, इधर देखो, तो यहाँ पर हमने इसको क्या कर दिया, चार पार्ट में सिंपल डिवाइड कर दिया। तो सबसे पहले किसके लिए देखते हैं, पार्ट वन के लिए देखते हैं, यानी इस कर्व के लिए, यानी यहाँ से लेकर यहाँ तक। उससे पहले जो ये मैंने ऐसे लिखा है, इनको कोऑर्डिनेट सिस्टम में लिख दूं मैं, तो this coordinate, no sorry, this is zero comma one comma zero and this one is zero comma zero, तो this one is one comma one and this one is zero comma one, ठीक है। ऐसे लिख सकते हैं हम इसको, कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। क्लियर है बात। तो अलोंग कर्व, अलोंग वन, तो फर्स्ट वाले के लिए देखो तो क्या हो जाएगा मेरे पास, this is integration along one. अब देखो इसके अलोंग या फिर पहले मैं लिख लूँ यहाँ पर जो फर्स्ट कर्व है उसके अलोंग जो y है वो क्या है, जीरो है। ध्यान से देखो y इक्वल टू कितना है, जीरो है। अगर y इक्वल टू जीरो है तो dy भी कितना हो जाएगा मेरा, जीरो हो जाएगा, ठीक है। dy भी कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। अगर मैं इसके अलोंग देखूँ तो z भी कितना है, जीरो है। Sorry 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 sorry, ये गलत लिख दिया मैंने, गलत लिख दिया मैंने, क्योंकि ये एक्स वाई जेड है ना, ये किस में है, एक्स वाई कोऑर्डिनेट सिस्टम में नहीं था, कहाँ है ये, ये है मेरे पास किसमें, जेड वाई में है, तो उसको थोड़ा सा हमको चेंज करना पड़ेगा। देखो zero comma zero comma zero हो जाएगा और ये क्या हो जाएगा मेरे पास, तो दिस विल बी वाई में वन चला है और जेड और एक्स जीरो है, तो this is zero comma one comma zero and this one will be zero comma one comma one and this one will be, तो ये क्या हो जाएगा मेरे पास, तो ये हो जाएगा मेरे पास कितना, जेड में कितना चला वन, वाई में कितना चला जीरो, एक्स में कितना चला जीरो, तो this is zero comma zero comma one, ऐसा कुछ हो जाएगा, ठीक है। अब सही है, ओके। तो पहले मैं इसको एक्स वाई मान मान, मान के चल दिया था, जबकि वो एक्स वाई नहीं है, ये क्या है, वाई जेड है, ठीक है। ये थोड़ा सा यहाँ पर गड़बड़ हो सकती है हमसे। अब देखो, अब अब यहाँ पर देखो, अगर मैं इस कर्व के अलोंग देखूंगा तो एक्स इक्वल टू कितना है, देखो एक्स इक्वल टू कितना है, जीरो है, और जेड इक्वल टू कितना है, देखो जेड इक्वल टू कितना है, जीरो है, क्योंकि ये वाली इस कर्व के अलोंग बात कर रहे हैं, ठीक है। तो अब यहाँ से देखो जो डी एक्स हो जाएगा वो भी कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, और जो डी वाई हो, सॉरी डी जेड हो जाएगा वो भी कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। ये बात तो यहाँ से क्लियर होती है। और एक चीज़ और, जो डी वाई है उसमें हमारा मूवमेंट हो रहा है, और जो वाई है वो कहाँ से कहाँ वेरी कर रहा है मेरा, zero to zero to one vary कर रहा है और जीरो टू वन वेरी कर रहा है, ठीक है। तो अब देखो ये इंटीग्रेशन सॉल्व कर दो फिर, तो this is integration along curve one. तो अब ये जो v, v में ये वैल्यू पुट करो, v में जो x है y है, x और z की जगह जीरो पुट कर दो, तो ये मेरा v है, तो v ये है, इसमें x की जगह जीरो पुट करोगे तो ये जीरो हो जाएगा, और z की जगह जीरो पुट करोगे ये भी जीरो हो जाएगा, बचेगा कौन सा वाला, सिर्फ ये वाला, यानी कितना बचेगा, थ्री वाई स्क्वायर बचेगा। क्या बचेगा मेरे पास, three y square y cap बचेगा। क्या बचेगा, three y square y cap बचा, and dot D L, D L है तो डी एल की जगह d x d y d z दोनों जीरो हैं, तो ये दो टर्म जीरो हो जाएंगे, सॉरी ये दो टर्म जीरो हो जाएंगे, बचे कौन सा वाला, ये वाला, तो डॉट ये मेरे पास क्या बच गया यहाँ पर, डी वाई इंटू कितना बच गया, वाई कैप बच गया, ठीक है। तो ये बात समझ में आ रही है कैसे लिखा मैंने, एक स्टेप आई होप, मतलब मेरे ख्याल से यहाँ पर मैंने शॉर्ट कर दिया, शॉर्ट कर दिया सीधे मैंने जो यहाँ से टर्म आएंगे आफ्टर पुटिंग these value वो लिख दिया, ठीक है। एक बार मैं बताता हूँ क्या है, एक्स की जगह जीरो पुट किया तो ये टर्म जीरो हो गया, वाई की जगह कुछ नहीं पुट किया क्योंकि वाई यहाँ पर वेरी कर रहा है, तो और जेड की जगह जीरो पुट किया तो ये टर्म जीरो हो गया, बचा कौन सा वाला, सिर्फ और सिर्फ थ्री वाई स्क्वायर बचा, ठीक है। तो वो लिख दिया मैंने यहाँ पर। तो दिस इज इक्वल टू, अब देखो लिमिट कहाँ से कहाँ हो जाएगी इसके लिए, जीरो टू वन हो जाएगी, तो क्या आ जाएगा लिमिट, जीरो टू वन हो जाएगी वाई की, and this is three y square into कितना आ जाएगा, डी वाई आ जाएगा, क्योंकि y cap dot y cap कितना होता है, वन होता है, and this will be equal to, this is y की power three and three divided by three and this is zero to one क्या हो जाएगा, लिमिट हो जाएगी, and this will be equal to तीन से तीन उड़ गया तो ये वन आ गया इधर से, इधर से आंसर कितना आया, वन आया। तो पहले कर्व के अलोंग आंसर कितना आ रहा है हमारा, वन आ रहा है, ठीक है, याद रखना है हमको। अब देखो दूसरे कर्व के अलोंग यानी कर्व टू, तो अलोंग कर्व टू, सेकंड के लिए देखो कर्व टू कौन सा है, ये खड़ा वाला, ये वाला, ये कर्व टू है। अब इस कर्व टू के से हम क्या क्या देख सकते हैं, ग्राफ को देखो सबसे पहले, देखो x इक्वल टू क्या है, जीरो है इसके लिए, एक चीज़ तो साफ साफ दिख रही है क्योंकि ये किस प्लेन में है, वाई जेड प्लेन में है, तो ऑब्वियसली बात है एक्स इक्वल टू कितना है, जीरो है। आप यहाँ से भी देख सकते हो, देखो एक्स इक्वल टू कितना है, जीरो है। दूसरी चीज़ यहाँ पर जो मेरे पास वाई है, वाई है वो क्या है, इस पूरे कर्व के अलोंग, या फिर जो जेड है, वाई या जेड ऐसे हो रहा था, मैं ऐसे गया फिर, ठीक है, तो यहाँ पर y वन था, यहाँ भी y कितना है, वन है, ठीक है। तो y क्या है, कांस्टेंट है, देखो y की वैल्यू कितनी है, वन है, तो इस कर्व सेकंड के अलोंग y इक्वल टू कितना है मेरे पास, वन है। अगर आप ध्यान से देख पा रहे हो y इक्वल टू कितना है, वन है, और z क्या हो रहा है, चेंज हो रहा है, और उससे पहले अगर x इक्वल टू जीरो है तो dx कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, और जो dy है वो भी कितना हो जाएगा मेरा, जीरो हो जाएगा, ठीक है। ये समझ में आ रही है, क्योंकि y कांस्टेंट है, dy कितना हो गया, जीरो हो गया। और एक चीज़ और, जो z है मेरा वो कहाँ से कहाँ वेरी कर रहा है, तो z वेरी कर रहा है मेरा जीरो से लेकर वन तक, देख रहे हो आप यहाँ से जीरो टू वन क्या कर रहा है, वेरी कर रहा है। तो अब देखो लाइन इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा यहाँ पर मेरे पास अलोंग कर्व सेकंड, तो ये v लिखना है मैंने, v की जगह ये ये सारी चीज़ें पुट करके लिखूँ तो ये जीरो हो जाएगा और बचेगा मेरे पास, और ये वन हो जाएगा। एक मिनट, हाँ ये क्या हो गया मेरे पास, जीरो हो गया। तो पहले वाली चीज़ क्या हो जाएगी मेरी, जीरो हो जाएगी, एंड प्लस का ये क्या आ गया मेरे पास, इसकी जो वन पुट करो तो थ्री आ जाएगा खाली खाली, और यहाँ पर क्या आ गया मेरे पास, वाई कैप आ जाएगा, फिर बीच में क्या आएगा मेरा, प्लस आ जाएगा, और इसकी जो वन आ जाएगा वाई की जगह, तो this is four Z square बचा मेरे पास, कितना बचा, फोर जेड स्क्वायर, और इंटू कितना आ गया, जेड कैप आ गया। फिर देखो फिर कितना आ जाएगा डॉट, और डॉट कितना आ जाएगा देखो डी वाई और डी एक्स डी वाई दोनों जीरो हो गए, तो डी जेड सिर्फ कितना बचेगा मेरे पास, डी जेड बचेगा इधर पर, तो D Z into Z cap आ गया, क्या आ गया, डी जेड इंटू कितना आ गया, जेड कैप आ गया, ठीक है। तो सिर्फ किसके साथ होगा डॉट प्रोडक्ट, जेड कैप वाले के साथ, और इसके साथ कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, और जेड की लिमिट जीरो से कहाँ है, वन है, तो जीरो से वन देख रहे हो यहाँ पर जीरो से वन, और ये आ गया मेरे पास कितना, फोर जेड की पावर टू, और ये कितना आ गया मेरे पास, डी जेड आ गया, and limit this thing and this will be equal to this is four Z की पावर कितना आ जाएगा, थ्री आ जाएगा, और डिवाइड में कितना आ जाएगा, थ्री, एंड लिमिट कितनी आ जाएगी, जीरो से वन आ जाएगी, and this is equal to four by three, ये कितना आ गया, फोर बाई थ्री आ गया, ठीक, क्लियर है बात। तो ये सेकंड कर्व से कितना निकल के आया, फोर बाई थ्री निकल के आया। अब किसके लिए देखो, इसके लिए देखो, किस वाले के लिए, इस कर्व थर्ड के लिए, कर्व थर्ड के लिए क्या डायरेक्ट निकाल सकते हो आप, ठीक है, क्या डायरेक्ट निकाल सकते हो कर्व थर्ड के लिए, नहीं नहीं निकाल, निकालना ही पड़ेगा क्योंकि एक्स चेंज हो रहा है। मैं सोच रहा था यहाँ को प्लस है तो यहाँ को माइनस हो जाएगा, नहीं, अगर वो इसी के साथ ऐसे माइनस होता, सॉरी इसी के अलोंग वापसी होती तो माइनस हो जाता, यानी माइनस वन हो जाता, लेकिन वो इसके अलोंग वापसी हो रही है तो वो नहीं होगा। ओके ना, कर्व थर्ड के लिए देखो, कर्व थर्ड के लिए क्या क्या चीज़ें हैं मेरे पास, सबसे पहले देखो इसके लिए अगेन x इक्वल टू कितना है, जीरो है, और y इक्वल टू कितना है, x इक्वल टू जीरो है, और दूसरा y वेरी हो रहा है, देखो यहाँ से यहाँ वेरी हो रहा है, और अगली चीज़ जो मेरे पास है यहाँ पर वो क्या है, z, और तो z इक्वल टू कितना है मेरा, अगर मैं ध्यान से देखूँ तो z इक्वल टू यहाँ पर कितना है, वन है। अगर ये चीज़ है तो डी एक्स इक्वल टू कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, और डी जेड इक्वल टू भी कितना हो जाएगा मेरा, जीरो हो जाएगा। और जो मेरा यहाँ पर z है, सॉरी y है, y कहाँ से कहाँ वेरी कर रहा है, जो y है उसका वेरिएशन कहाँ से कहाँ है, वन से जीरो है। अभी ध्यान से देखना, इस डायरेक्शन ये है जाने की, ठीक है, कहाँ से कहाँ है, वन से जीरो, तो डायरेक्शन कहाँ से कहाँ हो जाएगी, वन टू जीरो हो जाएगी, ठीक है। क्लियर बात। अभी यहाँ पर हमको लिमिट रखने पर ध्यान देना है, लिमिट कहाँ से कहाँ है मेरी, वन टू जीरो है, नॉट जीरो टू वन, क्योंकि आप देख सकते हो एरो वन टू जीरो, ठीक, क्लियर होगी बात। अब देखो तो ये क्या हो जाएगा मेरे पास, जो इंटीग्रेशन है अलोंग थर्ड, थर्ड कर्व के अलोंग जो इंटीग्रेशन आया मेरा, ये क्या है मेरे पास v है, तो v में x इक्वल टू जीरो पुट कर दो, ये टर्म तो जीरो हो जाएगा, और y की जगह कुछ पुट करना है, y वेरी हो रहा है, तो this is three y square into कितना आ जाएगा, y कैप आ जाएगा, और plus this thing, plus this thing, और z की जगह वन पुट करना है, तो this is plus four y, four y, z की जगह वन पुट कर दो वन हो जाएगा, एंड फोर वाई ये क्या आ गया मेरे पास यहाँ पर, जेड कैप आ गया, और डॉट प्रोडक्ट, तो दिस इज, तो ये तो, तो क्या है, जीरो है, तो है मेरे पास सिर्फ कितना, वाई कैप कितना है, दिस इज कितना है y cap into d y है, कितना है मेरे पास y cap into d y है, ठीक है। आप में से कुछ लोग सोच रहे होंगे अगर मैं इस डायरेक्शन में मूव कर रहा हूँ तो मैं यहाँ पे क्या रख दूँ, माइनस वाई कैप रख दूँ, लेकिन नहीं, वो जो माइनस वाई कैप है एक्चुअल में किसमें आ गया है, इस लिमिट के साथ आ गया। तो यहाँ पर जो लिमिट रखूंगा वो कहाँ से कहाँ रखूंगा मैं, वन टू जीरो रखूंगा, ठीक है। लिमिट कहाँ से कहाँ आएगी मेरी, वन टू जीरो आएगी, ठीक है। तो लिमिट के साथ वो जो माइनस वाई कैप है वो क्या हो गया, इंक्लूड हो गया, ठीक है। तो या तो हम लिमिट में चेंज करेंगे या फिर हमारा जो डायरेक्शन है उसमें चेंज करेंगे। तो लिमिट में चेंज कब आया, जब हमने डायरेक्शन में चेंज किया। तो यहाँ पर अगर हम क्या लिखूँ, माइनस वाई कैप लिखूंगा तो लिमिट कहाँ से कहाँ आ जाएगी, जीरो से वन वन आ जाएगी, ठीक, क्लियर बात। तो अब आगे बढ़े तो देखो ये टर्म बचेगा सिर्फ मेरे पास क्योंकि वाई कैप वाला बचने वाला है, तो this is equal to, this is one two zero आ जाएगा, ये तो जीरो हो जाएगा क्योंकि यहाँ जेड कैप है ही नहीं, तो ये बचेगा मेरे पास, तो this is three y square और this will be d y. ये क्या है मेरे पास, three y square into d y and this is equal to, ये आ गया मेरे पास कितना, ये आया मेरे पास कितना, थ्री वाई की पावर थ्री डिवाइड में कितना आ गया three and this is zero to one, sorry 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 one to zero, तो this is one to zero, answer कितना आ गया, माइनस वन आ गया, कितना आ गया आंसर, माइनस वन, ठीक है। एक्चुअल में आ गया, ये क्या है, कोइंसिडेंस है, ऐसा होता नहीं है कि दोनों क्या आ जाए, मतलब ये प्लस था इधर और ये माइनस आ गया, ये क्या है, एक सिंपल कोइंसिडेंट है। कोइंसिडेंट से क्या हो रखा है, यहाँ पर माइनस वन आ रखा है, ठीक, किसी दूसरे केस में अलग भी हो सकता है, ओके। अब बात करते हैं किसकी, लास्ट कर्व की, वो कौन सा है हमारे पास, कर्व फोर है, ठीक है। तो करो बात फटाफट, क्या है उसमें, तो कर्व फोर देखो, कर्व फोर के लिए बात खुद करने की कोशिश करो, तो कर्व फोर, ठीक, कर्व फोर ये है, ठीक है। तो कर्व फोर के अलोंग जो मेरे पास सबसे पहले किसको देखते हैं, एक्स को देखते हैं, तो एक्स अगेन कितना है, जीरो है, और y इक्वल टू कितना है इसके लिए, जीरो है। अगर ध्यान से देखो तो y इक्वल टू कहाँ पर है, जीरो पर है, और इसके लिए जो z है वो कहाँ से कहाँ वेरी कर रहा है, वन से जीरो वेरी कर रहा है। ध्यान से देखो पहले z वन था, अब कितना हो गया, जीरो हो गया, तो वन से कहाँ जीरो वेरी कर रहा है, ठीक है। तो this is variation of z, ठीक, क्लियर है बात। अब देखो तो dx कितना हो जाएगा मेरा, जीरो हो जाएगा, और dy कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, बचेगा क्या मेरे पास, सिर्फ और सिर्फ dz बचेगा, क्योंकि z डायरेक्शन में क्या हो रहा है, हमारा मोशन हो रहा है, क्लियर। तो ये सब डेटा उठाकर इधर रख दो, तो यहाँ से मेरे पास integration, line integration along curve fourth कितना आ जाएगा, एक्स की जगह जीरो तो ये जीरो हो जाएगा, वाई की जगह जीरो ये भी जीरो हो जाएगा, और वाई की जगह जीरो ये भी जीरो हो जाएगा, तो ये तो जीरो हो गया, तो ये कितना आ गया, जीरो हो गया, ये जीरो, ये जीरो, ये जीरो, ये जीरो हो गया, और यहाँ कितना बचेगा मेरे पास, कुछ नहीं बचा, तो दिस इज जीरो इंटू और ये क्या बचेगा dot, this is z cap into कितना आ जाएगा, डी जेड आ जाएगा, and this will be equal to zero. ये आंसर कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो जो फोर्थ कर्व है उसके अलोंग जो इंटीग्रेशन निकल के आया वो कितना निकल के आया, जीरो निकल के आया। तो अगर मैं इसे टोटल निकालूं तो टोटल यानी इस क्लोज कर्व सी के अलोंग, तो वो क्या आ जाएगा मेरे पास, integration along one plus integration along two plus integration along three and plus integration along four, ठीक है। आप यहाँ पर जो होता है वो भी वो भी लिख देना, जो जो मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है उनको भी रख सकते हो, ओके। तो this will be equal to, तो close integration along v dot d l, तो दिस इज इक्वल टू इसके अलोंग कितना है, वन है, एंड प्लस इसके अलोंग कितना है, फोर बाई थ्री है, कितना है, फोर बाई थ्री है, प्लस और इसके अलोंग कितना है, माइनस वन है, एंड प्लस इसके अलोंग कितना है, जीरो है। देखो इससे ये चीज़ उड़ जाएगी तो कितना बच जाएगा मेरे पास है, फोर बाई थ्री बच जाएगा, ठीक है। और यही क्या था हमारा आंसर है। देखो यही क्या था, लेफ्ट हैंड साइड था, और यही क्या निकल के आ गया मेरे पास, राइट हैंड साइड निकल के आ गया। तो हम यहाँ से बोल सकते हैं कि जो राइट हैंड साइड है वो किसके बराबर है, लेफ्ट हैंड साइड के बराबर है। वैसे तो मैंने उल्टा लिख दिया, लेफ्ट हैंड साइड ऐसे इधर लिखना था, राइट हैंड साइड उधर लिखना था, ठीक है। तो ये चीज़ है, और यहाँ पर हम क्या लिख देंगे, हेंस जो स्टोक थ्योरम इज वेरीफाई, क्या लिख देंगे, hence Stoke Stokes theorem is verify, theorem is verified, ठीक है। तो स्टोक थ्योरम क्या कर दी हमने, बहुत खूबसूरती से वेरीफाई कर दी। नाउ मुझे करने में टाइम लगा, क्यों, क्योंकि मैं आपको समझा रहा था, लेकिन जब आप खुद करोगे ना पेपर में तो आप धड़ाधड़ कर दोगे, ठीक है, आपको टाइम ही नहीं लगेगा फटाफट, क्योंकि क्या करना है, सिंपल इंटीग्रेशन तो करना है, लाइन इंटीग्रेशन तो करना है। मुझे टाइम क्यों लगा, क्योंकि मैं समझा रहा था। आप ये सब डेटा नहीं लिखोगे यहाँ पर, ये मतलब ये जो लिखा है ना फालतू का, ये आप वहाँ पर नहीं लिखोगे, सीधे खस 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 ठक आंसर, ठीक है, माइनस वन सीधे भी लिख सकते हो, सॉरी इस केस में माइनस वन प्लस वन ऐसे भी लिख सकते हो, ओके, क्लियर है बात। और यहाँ पर फोर बाई थ्री खटाखट कर दोगे, क्लियर है बात। तो इसमें और क्वेश्चन करेंगे, लेकिन मैं वो क्वेश्चन आपको दूंगा एज ए असाइनमेंट, क्योंकि अगर सारे क्वेश्चन मैं ही कर दूंगा यहाँ पर तो आप क्या करोगे, ठीक है। तो करना आपने है, तो मैं एक असाइनमेंट के द्वारा जो मेरे पास तीनों यहाँ पर थ्योरम है, theorem of divergence, theorem of gradient और थ्योरम ऑफ कर्ल, इन तीनों से रिलेटेड एक असाइनमेंट बनाऊंगा। उस असाइनमेंट को आप सॉल्व करोगे और जो भी क्वेश्चन नहीं आ रहा है वो मुझे आप व्हाट्सएप में, इंस्टाग्राम में या फिर नीचे कमेंट में पूछोगे, ठीक है। पूछना जरूरी है, क्वेश्चन नहीं पूछोगे तो नहीं तो मेरा आपका फायदा है ना ही मेरा फायदा है, ठीक है। मुझे सेटिस्फेक्शन कब मिलेगा, जब आप मेरे से क्वेश्चन पूछ रहे हो। क्वेश्चन पूछ रहे हो इसका मतलब आप पढ़ रहे हो, ठीक है। तो वही क्या है, एक निशानी है कि सामने वाला बंदा पढ़ रहा है, ठीक है, या फिर सामने वाली बंदी पढ़ रही है, दोनों के लिए, ठीक। तो पढ़ो, ठीक है, और इसका मतलब पढ़ो मतलब क्वेश्चन करो, मन से पढ़ो। और एक चीज़ और जो हर यूट्यूबर बोलता है, please like share and subscribe, मतलब सब्सक्राइब, ठीक है। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट लेक्चर में एक और नई वीडियो के साथ, तब तक थैंक यू, धन्यवाद।